आज जो ये सीधी की घटना हुई है उसने पूरे मद्यप्रदेश को देश भर में कलंकत किया है ये आदवासी समाज जो मद्यप्रदेश में सबसे अधिक है उनकी के हालात है और आज जिले जिले से ये सूचना पिछले 2, 3, 4, 5, 6 मैंने में कहीं घसीट घसीट के गाड़ी से बांद बांद के इनको घसीटना कहीं जिंदा गाड़ देना मैं तो कहता हूँ केवल 10 प्रतिशत ऐसी घटनाएं सामने आती है ये उजागर होती है ये आज 18 साल बाद ये कानून विवस्ता अपने प्रदेश में है ये निया है हमारे आदिवासी भाईयों के साथ हमारे कमजोर बर दलिट सबाद के साथ ये आज पूरा प्रदेश देख रहा है और शिवराज सिंग जी दित्ती नाटक नौटंकी कर ल अगर उनकी सच्ची आत्मा होती वो यो कैमरा बुला के वो नहीं दिखाते उनको मतलब कैमरा से था ये कैमरा की नौटंकी इन्होंने 18 साल कर लिए अब ये चलने वाली नहीं है शिवराज सिंग जी सोचते हैं कि आदिवासी समाज माफ कर देगा आदिवासी समाज कभी नहीं माफ करेगा कि वो परिचत हैं कि किस प्रकार की घटना है ये तो एक घटना है मैं तो कह रहा हूं ये दस प्रदिश्चत ऐसी घटना है सामने आती है आदिवासी समाज देख कभी माफ नहीं करेगा यह दित्ते भी पैर दुलबा लें दित्ती भी कैमरा सामले लगवा दें जिसकी आत्मा जिसका मन साफ होता है वो यह कैमरा से नहीं करते हैं हम यह मामला उठाएंगे उठाने की क्या वर्शक्ता है पूरा देश देख रहा है यह तो राष्ट्रिय एक खबर बनेगे प्रलोबन दे रहे हैं यह सब रिकॉर्डड है यह सब नाटक नौटंकी अपना पाप साफ करने के लिए यह बात साफ हो गए यह की आरोपी कौन है और यह कहां जहां यह घटना हुई है आरोपी कौन है इसमें कोई हमें देखने की अबशक्ता है इन्होंने यही समिती बनाएगी यही कैमरा की नौटंकी करेगी और यह इनको तब क्लिंचर देदेंगे यह हमारी पार्टी चाहे करेगी तो